हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल आई होप आप सब अच्छे होंगे मैं स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल ट्रेजी लाइफ विद कुश्पर सो फ्रेंड आज मैं आपके साथ जो टियाइवाई शेयर करी हूँ बहुत ही लो बजट टियाइवाई ह है आई होप आपको पसंद आएंगे पसंद आए तो बिक थम्जब कीजेगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आज हम हमारा जो वर्क है वो बनाएंगे कार्डबोर्ड और बॉल पुट्टी से हमारे दो डियाइवाई हैं वो दोनु ही हम इसी के अकोडिंग बनाएंगे यहां मैंने cardboard लिया है और इसकी help से मैंने यहां पर strip कट की है, strip आप अपने accordingly काट सकते हैं, मैंने accordingly ही काटी है, मैंने कोई measurement नहीं लिया है, यहां मैंने 2 big strip लिया है और 7, I think 8 मैंने short strip लिया है, तो हम इसे कर देंगे masking tape के साथ secure, हमें यह सारी की सभी की सभी strip masking tape से secure कर देनी है तो अब हम क्या करें हैं, हम एक कर रही हैं इस पर एक पैटल डो, जो हम इसके ऊपर stick करेंगे, home decor piece है, बढ़ने के बाद बहुत beautiful लगेगा, I hope आपको यह भी अच्छा लगेगा, तो मैंने यहां पर एक पैटल कर रही है, डो और मैं इसे कट कर लूँगे, यहां कट कर लि हम उसे फैविकोल की help से सभी की सभी stick कर देंगे, जो हमारी long strip है, उसके उपर, यहां मैं ले रही हूँ, wall putty water plus glue का mixture, जो हमारी cardboard को thick और smooth बनाएगा, और काफी अच्छा strong बनाएगा, after dry होने के बाद, यह है पैटल जो इसको मैंने भी कर लिया है, wall putty के साथ डो और दे दि है leaf pattern, इसकी video मुझसे हो गई थी miss, मैंने direct ही दे दी है, अभी हमें क्या करना है, अब हम इन पर करेंगे color, जो हमारा यह flower है, हमें इस पर करना है, golden paint मैं इस पर spray कर दूँगी, same मेरी यह वाली video, delete हो गई थी, तो बनने के बाद, यह जो पैटल है, यह ऐसी लगेगी, जो हम हम नीचे का base तयार किया है, उस पर मैं कर दूँगी महरून कलर, accordingly आप अपने color को अपने ही according कर सकते हैं, मैंने यहाँ पूरे frame को maroon color दिया है, आप चाहें तो अपनी हर strip को अलग-अलग color के साथ पेंट कर सकते हैं, light, dark, जैसा भी आपको color पसंद है, आप उस पर कर सकते है जब यह dry हो जाए तो इसे हम कर देंगे, आफटर वर्णिश के साथ secure और बनने के बाद यह लगेगा कुछ ऐसा फ्रेंड्स, लग रहा है न, beautiful, इसी तरह हम करते हैं अपना next DIY शुरू, अप मुझे instagram और facebook को भी follow कर सकते हैं, id मैंने mention कर दी है, यहाँ मैंने big cardboard लिया है, और हमें इसके करना है, हमें इसके करने है, frame तैयार, accordingly वही है, frame आपको कितना रखना है, मैंने scale का ही margin लिया है, 22 inch का, तो मैंने यहाँ पर बना लिया है, और cut कर दी है, अपने frame, मैं यहाँ पर दो frame बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर कर लिया है, दो frame cut, अब हमें क्या करना है इसकी करेंगे पैटल कर सकते ऐसके भी इसके उपर ड्रो करनी है तो मैंने यहां कर रही है, पैटल्स का मैंने यहां थीम दिया है, तीनों ही फ्रेम मेरे पैटल्स के हैं, तो सेम अगेन हमें अब क्या करना है, हमें अब करना है, इसे मास्किन टेप से सिक्योर, सभी की सभी पैटल्स को, एजिस को हमें सिक्योर करना है, इन और आउट दोनों साइड से तो सिक्योर करने के बाद फ्रेम वैसे भी काफी खूब सूरत लग रहा था तो यहां मेरे सिक्योर हो गई है और अब हमें क्या करना है सेम वही वोटर प्लस क्लू और मिश्चर मैं यहां पर डाल रही हूं ताकि हमारा जो फ्रेम है वह थोड़ा थिक हो जाए और थ पैटरन है अंदर का लीफ पैटरन हम उस पर अराम से दे सके तो मैं यहां पर एक कटर की हेल्प से अगर आपके पास कटर नहीं है आप स्केल या नाइफ की हेल्प से भी इसे पैटल पैटरन दे सकते हैं मैंने यहां पर दिये दिया है और और नेक्स्ट अब हमें करना क्या है इसे ड्राइ होने के लिए छोड़ देना है यह मेरा पैटल्स हो गई है दोनों ड्राइ और मैं भी इस पर कर रही हूं गोल्डन स्प्रे से पेंट आप अपने पोडिंग ली ही इसे अपना पेंट दे सकते हैं आपको अगर कोल्डन रही रखना है तो आप कोई भी इस पर एकलेरिक पेंट कर सकते हैं और फ्रेंट्स वर्णिश का जरूर एक कोड दे दीजिएगा ताकि आपके जो कलर हैं वो लोंग लास्टिंग रहें काफी टाइम तक टिके रहें और यहां हमें क्या करना है अब मैं इन दोनों फ्रेम के ऊपर कर लूँगी ब्लैक कलर और मैंने यहां जो फ्रेम है वो ब्लैक कलर का लुक दिया है सेम वही है अगर आपको फ्रेम किसी और कलर का रखना है तो आप इसे और किसी कलर का भी रख सकते हैं अब हमारे दोनों फ्रेम हम पेंट कर लेंगे और उसे ड्राइ होने के लिए रख देंगे कुछ टाइम के लिए एक्लेरी कलर है जो डल्दी ड्राइ हो जाते है और मैं इसके ओपर एक बॉर्णिश का कोड दे दूँगी अब हमें असेंबल करने के लिए ग्ल्यूगन, फैव तो मैंने यहां पर इनको कर लिया है स्टिक, सेम वही मैं वालनिश का कोड देना भूल गई थी तो मैं यहां पर दे रही हूं एक वालनिश का कोड सो बनने के बाद देखे फ्रेंड से ब्यूटिफुल लगता है वोल बहुत सुन्दर लग रही है जो गोल्डन कलर है ब्लैक कलर के उपर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है सो फ्रेंड आई होब आपको आज का मेरा ये डियाइवाई लो बजट डियाइवाई बहुत अच्छा लगा होगा वोल पुट्टी है जो आपको बहुत ही चीप रेट पर मिल जाती है तो आप मार्किट से परचेज कर सकते हैं लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को नई है तो बेल आइकन प्रेस करती दीजीगा थैंक यू फोर वोचिंग माई वीडियो फैंस